हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। आज हम मुहावरे और लोकोक्तियाँ पढ़ेंगे। अब मुहावरे किसे कहते हैं, आइए इसको जान लेते हैं। मुहावरों का प्रयोग भाषा को सुंदर, संक्षिप्त, प्रभावशाली व सरल बनाने के लिए किया जाता है। यह वाक्यांश होते हैं। इनका प्रयोग करते समय इनका शाब्दिक अर्थ ना लेकर विशेष अर्थ लिया जाता है। इनके विशेष अर्थ कभी नहीं बदलते हैं। ये हमेशा एक से रहते हैं। ये लिंग, वचन और क्रिया के अनुसार वाक्यों में प्रयुक्त होते हैं। आइए इसकी परिभाषा जानें। जो वाक्यांश अपना सामान्य अर्थ ना देकर विशेष अर्थ देता है उसे मुहावरा कहते हैं। मुहावरों का अर्थ व उनका वाक्य प्रयोग जान लेते हैं हम। पहला मुहावरा है आकाश से बातें करना। इसका अर्थ है बहुत ऊंचा होना। हिमालय की चोटियां आकाश से बातें करती हैं। अपना उल्लू सीधा करना यानी कि अपना स्वार्थ सिद्ध करना। श्रेय को आपसे काम है, इसलिए अपना उल्लू सीधा करने के लिए वह काफ़ी आपकी चापलूसी कर रहा है। ईद का चांद होना, बहुत समय के पश्चात दिखाई देना। निकिता तो आजकल नजर ही नहीं आती, वह तो ईद का चांद हो गई है। आंखों का तारा बहुत ही प्यारा। राम लक्ष्मण दोनों ही महाराज दशरथ की आंखों के तारे थे। अगर मगर करना यानी कि बहाने बनाना। कपिल ने जब नीरज से अपनी किताब मांगी तो वह अगर बगर करने लगा। आसमान सिर पर उठाना, बहुत हल्ला गुल्ला करना। अध्यापक की कक्षा में ना होने पर विद्यार्थी आसमान सिर पर उठा लेते हैं। आकाश पाताल एक करना, बहुत अधिक परिश्रम करना। अक्षय ने जब नया काम आरंभ किया तो आकाश पाताल एक कर दिया। उसी का परिणाम है कि आज वह करोड़ों में खेल रहा है। आंखों में धूल झोंकना यानी कि धोखा देना। रोमा बहुत चतुर है, वह सबकी आंखों में धूल झोंक कर अपना काम कर लेती है। ईंट से ईंट बजाना यानी नष्ट करना। भारतीय सेना ने शत्रुओं की ईंट से ईंट बजा दी। नमक मिर्च लगाना, तनिक सी बात को बड़ा चढ़ाकर कहना। पाकिस्तानी अखबार तो भारत के विरुद्ध प्रत्येक बात को नमक मिर्च लगाकर छापते हैं। धाक जमाना, रौब जमाना यानी कि प्रभाव जमाना। राजपूतों ने थोड़े समय में ही सारे भारतवर्ष में अपनी धाक जमा ली थी। दांत खट्टे करना यानी कि हराना, नीचा दिखाना। उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाक युद्ध में भारतीय सेना ने सभी मोर्चों पर पाकिस्तानी सेना के दांत खट्टे कर दिए। दांतों तले उंगली दबाना यानी कि चकित रह जाना। झांसी की रानी की वीरता की गाथा सुनकर लोग दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। आस्तीन का सांप यानी कि कपटे मित्र। तुमने जिसको नौकरी दिलवाई है वह तो तुम्हारे लिए आस्तीन का सांप है, वह प्रत्येक स्थान पर तुम्हारी निंदा करता है। आग बबूला होना यानी कि बहुत क्रोध करना।
आग बबूला होने की कोई बात नहीं है, यह लो अपना सामान और जाओ। ईंट का जवाब पत्थर से देना। दुष्ट की दुष्टता से बढ़ चढ़कर दुष्टता करना। इस बार अगर तुमने मुझे परेशान किया तो ईंट का जवाब पत्थर से दूँगा। पीठ दिखाना यानी कि पीछे हटना। वीर पुरुष युद्ध भूमि में कभी पीठ नहीं दिखाते। पेट में चूहे दौड़ना, भूख लगना, जल्दी से कुछ खाने को लाओ, मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। फूला न समाना, बहुत प्रसन्न होना। लॉटरी में इनाम मिलने पर नवीन फूला न समाया। दाल में काना होना यानी कि संदेह होना। सुगम की हरकतों को देखकर मैं पहले ही समझ गया कि दाल में कुछ काला है। दिन दूनी रात चौगनी, बहुत तीव्र गति से उन्नति करना। ईश्वर करे तुम्हारी दिन दूनी रात चौगनी उन्नति हो। प्राण हथेली पर लिए फिरना, जान की परवाह ना करना। सरदार भगत सिंह सदैव प्राण हथेली पर लिए फिरते थे। वे अंग्रेजों से कभी नहीं घबराए। छठी का दूध याद दिलाना, भारी संकट में डालना। उसको ऐसा सबक सिखाऊँगा कि उसे छठी का दूध याद आ जाएगा। छक्के छूट जाना, बुरी तरह हराना। युद्ध में भारतीय सैनिकों के सामने चीनी सैनिकों ने छक्के छूट गए। छाती पर सांप लौटना, बहुत ईर्ष्या होना। कक्षा में अभिषेक को प्रथम आते देख उसके मित्र की छाती पर सांप लौटने लगा। जमीन आसमान एक कर देना, प्रयत्न करने में कोई कसर शेष न छोड़ना। हमने सोने का हार खोजने में जमीन आसमान एक कर दिया। नाक रगड़ना, खुशामद करना। उस गरीब ने सेठ के सामने बहुत नाक रगड़ी पर वह नहीं माना। नानी याद आ जाना, नहीं होश ठिकाने आना। मास्टर जी ने शरारती विपुल की ऐसी पिटाई की कि उसे नानी याद आ गई। नाको चने चबाना, बहुत तंग होना। शिवाजी से भिड़कर मुगलों ने नाको चने चबाए। चिकना घड़ा, निर्लज जिस पर किसी बात का असर न होना, उस पर किसी बात का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है तो चिकना घड़ा है। घोड़े बेचकर सोना, यानी कि बेखबर होकर गहरी नींद में डूबना। दिन भर काम करने के बाद व्यापारी ऐसे घोड़े बेचकर सोया कि उसे कि चोर उसका सारा धन लेकर चले गए। जान पर खेलना है, जीवन की परवाह ना करना। भारत की स्वतंत्रता के लिए भगत सिंह और चंद्रशेखर आजाद जान पर खेल गए। जी चुराना, मन न लगाना। परीक्षा में असफल होने के बाद मीत पढ़ाई से जी चुराने लगी है। ऊंट के मुंह में जीरा, आवश्यकता से बहुत कम प्राप्त होना। दारा सिंह जैसे पहलवान को नाश्ते में दो पराठे देना ऊंट के मुंह में जीरा देना है। कान भरना यानी कि चुगली करना। चापलूस लोग हमेशा किसी न किसी के विरुद्ध अधिकारियों के कान भरते रहते हैं। कोलू का बैल, दिन रात काम में जुटे रहना। रमेश दिन भर कोलू के बैल की तरह मेहनत करता है, फिर भी उसे पेट भर खाना नहीं मिलता। घी के दिए जलाना यानी प्रसन्नता प्रकट करना। भारत के स्वतंत्र होने पर लोगों ने घी के दिए जलाए। कलई खुलना यानी कि भेद खुलना। तुम क्यों मम्मी से झूठ बोलते हो, किसी दिन कलई खुल गई तो बहुत बुरा होगा।
ठन ठन गोपाल, यानी कि बिल्कुल कंगाल। तुम ऐसे व्यक्तियों से आशा रखते हो जो बिल्कुल ठन गोपाल हैं। डींगे मारना, यानी कि अपनी झूठी प्रशंसा करना। वह अपनी बहादुरी की डींगे मारता है, पर है पूरा कायर। आइए अब लोकोक्तियाँ पढ़ते हैं हम कुछ। लोकोक्ति का शाब्दिक अर्थ होता है लोक प्रसिद्ध उक्ति या कथन। लोक द्वारा कही गई उक्ति लोकोक्ति कहलाती है, इसे कहावत भी कहते हैं। आइए अब इसे जान लेते हैं। पहली लोकोक्ति है आम के आम गुठलियों के दाम, यानी कि दोहरा लाभ होना। मेरी मानो इस खाली पड़ी ज़मीन में सफ़ेदा बो दो, तीन चार साल बाद पैसे खड़े हो जाएँगे और तब तक यहाँ फैक्ट्री लगाने की योजना भी पूरी हो जाएगी। आम के आम गुठलियों के दाम। उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, दोष अपना धमकाए निर्दोष को। किताब तुमने फाड़ दी, मुझे कहते हो कि किताब भी रखनी नहीं आती है, यह तो वही बात होगी कि उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। अंधी पीसे कुत्ता खाए, काम करे कोई और फल कोई पाए। पिताजी तो कमाते कमाते बूढ़े हो गए, पुत्र मज़े उड़ाते हुए नहीं थके। सच है, अंधी पीसे कुत्ता खाए। ऊँची दुकान फीके पकवान, दिखावा ज़्यादा वास्तविकता कम। सुना है गोपाल हलवाई की दुकान से मिठाई बढ़िया मिलती है, लेकिन खरीदी तो बेकार निकली। सच है, ऊँची दुकान फीका पकवान। एक पन दो काज, एक समय में दो कार्य की सिद्धि। गया तो था साक्षात्कार देने, मित्र से भी मिलाया। इस प्रकार एक पन दो काज हो गए। कोयले की दलाली में मुँह काला, बुरे के साथ रहने से बुराई ही मिलती है। कालू तो दस नंबर ही है, इसके साथ दोस्ती मत करो, तुमने सुना नहीं कोयले की दलाली में मुँह काला होता है, किसी दिन तुम चक्कर में फंस जाओगे। दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है, एक बार नुकसान उठाकर सिर्फ़ सतर्क हो जाना। विनोद की एक बार जेब कट गई थी, अब वह रुपए कई जेबों में रखता है। ठीक ही है, दूध का जला छाछ को भी फूक फूक कर पीता है। घर की मुर्गी दाल बराबर, यानी कि घर की चीज़ का आदर नहीं होता। अपने खेत के टमाटर तो अच्छे लगते नहीं, बाहर फेंक दिए। बाजार से गंदे नाले के टमाटर बीस रुपए किलो ले आए। यह तो वही बात है, घर की मुर्गी दाल बराबर। खोदा पहाड़ निकला चूहा, परिश्रम अधिक और फल कम। पंद्रह एकड़ जमीन में चावल बोया, फसल कटी तो केवल तीस मन चावल पैदा हुआ। ये तो वही हुआ कि खोदा पहाड़ और निकला चूहा। जैसी करनी वैसी भरनी, जो जैसा करता है उसे उसके अनुसार फल भोगना पड़ता है। विशाल अध्यापक के सामने लड़कों की बुरी चुगली किया करता था, बड़ी चुगली करता था। एक दिन अध्यापक ने उसे ही पीट दिया। ठीक ही है, जैसी करनी वैसी भरनी। घर का बेती लंका ढाए, आपस की फूट से सर्वनाश होना। हम तीनों भाइयों को एक जगह कुछ हीरे पड़े हुए मिले, बंटवारे में हमारे सारे हीरे पकड़े गए। सच है, घर का भेदी लंका ढाए। काला अक्षर भैंस बराबर, यानी कि बिल्कुल निरक्षर।
उसे तो कुछ भी नहीं आता, उसके लिए तो काला अक्षर भैंस बराबर है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, ताकतवर से सब डरते हैं। पड़ोसी ने पहले तो भैरव के घर चोरी करवा दी, फिर उसे थाने में बंद करवा दिया। इसे कहते हैं जिसकी लाठी उसकी भैंस। चोर पर मोर, एक दूसरे से ज़्यादा धूर्त। करण और साहिल दोनों को कम मत समझो, ये दोनों ही चोर पर मोर हैं। चोर की दाढ़ी में तिनका, दोषी स्वयं डरता है। मैंने तो टिल्लू से पूछा कि तुमने मेरा पेन तो नहीं देखा, परंतु पिंटू घबराकर भागने लगा। मैंने उसे पकड़ लिया, मेरा पेन उसी के बस्ते से निकला। किसी ने सच ही कहा है, चोर की दाढ़ी में तिनका। जल में रहे मगर से बैर, जिसके सहारे रहे उसी से दुश्मनी करना। दफ्तर में काम करते हो और मैनेजर से दुश्मनी रखते हो, धोखा खाओगे, तुम तो वही कर रहे हो, जल में रहे और मगर से बैर। आइए ध्यान देने योग्य बातें जानें। जो वाक्यांश अपना सामान्य अर्थ ना देकर विशेष अर्थ देता है उसे मुहावरा कहते हैं। लोक द्वारा कही गई उक्ति लोकोक्ति कहलाती है। लोकोक्ति को कहावत भी कहते हैं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों आपको ये पाठ अच्छा लगा होगा और समझ आया होगा। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।